हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक नए ऐप्स के बारे में बताने वाला हूं जिसका नाम है securesphere proxy app. ये एप्लीकेशन क्या है और इस ऐप को अपने फ़ोन में कैसे चला सकते हो और इस एप्लीकेशन का क्या काम होने वाला है, सारा कुछ आज की इस वीडियो में आप सबको बताने वाला हूं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो आप चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। तो दोस्तों, यह जो एप्लीकेशन एक वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क एप्लीकेशन है जिसमें आपको वर्ल्ड वाइड कंट्री का सर्वर मिल जाएगा, जैसे कि कनाडा, जर्मनी, यूएसए। आप यहाँ से कोई भी कंट्री के सर्वर को वन टैप में कनेक्ट कर पाओगे। तो इस ऐप को मैं पहले से डाउनलोड करके रखा हूँ, तो ऐप को आपके सामने ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो ये ऐप आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके से ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली कंटिन्यू पर टैप कर देना है। उसके बाद ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आप ऊपर के साइड में इस एप्लीकेशन का नाम देख सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट कोई भी फास्ट सर्वर को वन क्लिक में कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको तीर का आइकन मिलेगा, इस पर आपको टैप कर देना है। जिसे आप टैप करेंगे यहाँ पर कनेक्शन के लिए परमिशन मांगा जाएगा, तो आपको सिंपली ओके कर देना है। आप जैसे ही ओके करेंगे कुछ ही सेकंड के भीतर सर्वर कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा सक्सेसफुली सर्वर कनेक्ट हो चुका है। अगर आप अपने सर्वर को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक एरो का आइकन मिलेगा, इस पर सिंपली टैप कर देना है। जिसे आप टैप करेंगे यहाँ पर आपको सर्वर का लिस्ट देखने को मिलेगा। आपको भी सर्वर को यहाँ पर कनेक्ट कर पाओगे। यहाँ पर आपको S G Singapore, JP Tokyo, AU Sydney, UK London, बहुत सारे अलग अलग सर्वर देखने को मिल जाएगा। और किस सर्वर में आपको कितना लेटेंसी मिलेगा यहाँ पर आप सभी सर्वर का लेटेंसी भी देख सकते हैं। चेंज करने के लिए सिंपली इस पर आपको टैप कर देना है और यहाँ उसके बाद आपको डिस्कनेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप डिस्कनेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका सक्सेसफुली सर्वर चेंज हो जाएगा। अगर आप सर्वर को डिस्कनेक्ट करना चाहोगे तो यहाँ पर आपको राइट का आइकन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप सर्वर को डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। तो अब चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ इस एप्लीकेशन का क्या काम है। तो इस ऐप की मदद से अगर आपका इंटरनेट स्पीड स्लो रहता है तो फास्ट कर पाओगे। कोई भी एप्लीकेशन या वेबसाइट जो कि इंडिया में बैन हो चुका है, अगर उसे आप अनलॉक करना चाहोगे तो आप इस एप्लीकेशन से अनलॉक भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको सेटिंग का आइकन मिलेगा, सेटिंग पर क्लिक करने के बाद इसे आपको शेयर कर सकते हो। रेटिंग, प्राइवेसी पॉलिसी और अबाउट अस देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से आप securesphere proxy app को अपने फ़ोन में यूज कर पाओगे। अगर इस ऐप से रिलेटेड कोई भी दिक्कत रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो।